डाउनलोड कीजिए MM Academy App को, जहां पर आप एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियोस देख सकते हो। लिंक आपको कमेंट सेक्शन में पिन की हुई मिल जाएगी। ये देखिए दोस्तों, क्या ज़बरदस्त कोट बोली गई है कि if you can't stop thinking about it, don't stop working for it. मतलब अगर किसी चीज़ के बारे में आप कंटिन्यूसली सोच रहे हो तो फिर आप उस चीज़ के लिए काम भी करते रहो, कंटिन्यूसली काम करते रहो। आप अगर सोच रहे हो यूपीएससी के बारे में, कंटिन्यूसली उसे क्लियर करने के बारे में सोचते रहो। आप अगर सोच रहे हो आईएएस के बारे में, आईपीएस के बारे में, कंटिन्यूसली उसे किस तरीके से हासिल किया जाए उसके बारे में सोचते रहो, उसके बारे में स्ट्रेटेजी बनाते रहो, उसके बारे में काम करते रहो। आपका खून, पसीना, पैसा, टाइम, सब कुछ जो भी आपको इन्वेस्ट करना है वो इन्वेस्ट करो। आप वेस्ट कुछ भी मत कीजिए, क्योंकि जब आप कोई भी चीज़ इन्वेस्ट करते हो तो उसके हाई रिटर्न्स मिलते हैं। और जब यहाँ पर आप सोच रहे हो प्राइसलेस चीज़ के बारे में, तो फिर यहाँ पर उसके जो कंपैरिजन है वो प्राइस से करने में कोई मतलब नहीं है। इसीलिए कंटिन्यूसली उसके बारे में काम करते रहना चाहिए आपको। इसीलिए कंटिन्यूसली जब आप सोच रहे हो, कंटिन्यूसली काम भी करते रहो, क्योंकि सिर्फ सोचने से वो चीज़ हासिल नहीं होने वाली, आपको उसके लिए काम भी करना पड़ेगा। और कंटिन्यूसली रुकिए मत। आप अभी आज शपथ लीजिए कि जब तक हासिल होगा नहीं तब तक हम रुकेगा नहीं। तो यही आप शपथ लीजिए और उस चीज़ के बारे में काम करते रहिए। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम 22 अप्रैल का जो एनालिसिस है वो देखने वाले हैं। इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट करने वाला हूं मैं Mayur Mogre. सबसे पहले मैप बेस्ड एक्सरसाइज देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो स्टेट है, ये स्टेट कौन सा है ये आपको बताना है। आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करना है, स्टेट के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन लिखना है, flora, fauna, chief minister, capital, जो भी इन्फॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होगी वो सारी इन्फॉर्मेशन लिखना है और फिर वीडियो को रिज्यूम करना है। आप मुझे Facebook, instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप मुझे telegram पर फॉलो कर सकते हो। लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक कोड जो है वो लॉन्च किया गया है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, जो है कंबाइंड एग्ज़ाम के लिए, जो एमपीएससी की कंबाइंड एग्ज़ाम होती है उसके लिए कोर्स लॉन्च किया गया है। और इस कोर्स में आपको सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलेगी। टोटल 50 दिन का ये कोर्स रहने वाला है। कंबाइंड एग्जाम मतलब PSI, STI, ASO के लिए। अब इसमें आपको अलग-अलग जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर अगर आपको कोड ज्वाइन करना है तो रेफरल कोड आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा MM बीन, क्योंकि यहाँ पर लाइव सेशंस होने वाले हैं। लाइव सेशन में मैं भी यहाँ पर एक सेशन ले रहा हूँ करंट अफेयर्स का, जहाँ पर सारे करंट अफेयर्स जो है, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से रिलेवेंट है, इंपॉर्टेंट है, वो सब यहाँ पर कवर किए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक बार सब्सक्रिप्शन लेना है, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, MCQs, previous year questions, PDF सब आपको मिलेंगे। इंटरेक्टिव लेसन्स आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर आप टीचर्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हो, डाउट्स आपके क्लियर हो सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जनरल साइंस जो है उसका भी यहाँ पर आपको एक बैच नज़र आएगा। जनरल साइंस में भी आपके बहुत सारे क्वेश्चंस निकलते हैं, तो ये भी आपका क्लियर कट लिया जाएगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो सी सेट का पेपर है वो भी लिया जाएगा। तो सी सेट का पेपर जो है मतलब सी सेट का जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, काफ़ी ज़्यादा आते हैं, तो वो भी यहाँ पर कवर किए जाएंगे। मतलब ये काफ़ी हाई स्कोरिंग बैच है जिसमें आपको बहुत अच्छे मार्क्स जो है वो मिल सकते हैं कंबाइंड एग्जाम में। तो अगर आपको क्लियर करना है तो जल्द से जल्द यहाँ पर सब्सक्रिप्शन जो है वो लीजिए और इस बैच को ज्वाइन कीजिए। उसके लिए आपको कोड इस्तेमाल करना है, रेफरल कोड MM बीन। तो जल्द से जल्द MM बीन ये कोड का इस्तेमाल करके आप सब्सक्रिप्शन लीजिए और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। तो यहाँ पर हम एक्सप्लेन सेक्शन पर नज़र डालते हैं। एक्सप्लेन सेक्शन पर यहाँ पर ऑयल प्राइसेस जो जीरो के नीचे गए हैं उसके बारे में आर्टिकल बात कर रहा है। अब हमने कल ही तो देखा है और कल हमने जो देखा था उसमें कुछ लोगों ने सवाल पूछे थे कि फिर हम यहाँ पर स्टोर करके क्यों नहीं रख रहे हैं। तो इसी के रिगार्डिंग आज हम यहाँ पर स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व जो है हमारा उसके बारे में बात करेंगे। उसी के साथ साथ ये वाला जो आर्टिकल है, कोरोना वायरस जो है क्या ये जो, अ, फेक्सेस होते हैं उसके थ्रू स्प्रेड होता है, तो इस पर भी हम नज़र डालेंगे, इसके बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे। केरला की जो कंट्रोवर्सी चल रही है उसके बारे में आर्टिकल बात कर रहा है, तो इस पर भी हम नज़र डालेंगे और देखेंगे कि क्या कंट्रोवर्सी यहाँ पर चल रही है। उसी के साथ साथ एडिटोरियल पेज, आइडियाज़ पेज अगर हम देखते हैं तो कंटिन्यूसली जो कोरोना वायरस है उसके ही बारे में आर्टिकल्स बात कर रहे हैं। उसी के साथ साथ जो इकोनॉमिक इंपैक्ट है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो एक साथ मर्ज करके जितनी भी आर्टिकल्स है, जैसे कि ये वाला आर्टिकल जो है इसमें कुछ सुझाव जो है वो दिए गए हैं कि हमने तीन पर्सपेक्टिव में, वो हेल्थ हो सकता है, वो इकोनॉमी हो सकती है, जियोग्राफिकल पर्सपेक्टिव हो सकता है, तीनों पर्सपेक्टिव में किस तरीके से हमने काम करना चाहिए जिससे कि आगे जाकर हम कोरोना वायरस का जो यहाँ पर शॉक है उससे निपट सकते हैं। उसी के साथ साथ ये वाला जो आर्टिकल है ये भी यहाँ पर मिनिमम डेमोक्रेसी के बारे में बात कर रहा है। ये वाला आर्टिकल जो है वो लेनिन के बारे में बात कर रहा है, मतलब बट ऑब्वियस है सोशलिस्ट इकोनॉमी जो है उसके रिगार्डिंग बात कर रहा है। उसी के साथ साथ ये वाला जो आर्टिकल है ये वाला आर्टिकल इंपॉर्टेंट है और ये वाला आर्टिकल हम सेपरेटली देखेंगे क्योंकि इसमें जो प्रेस है उसकी फ्रीडम के बारे में बात की गई है। अभी देखिए रिसेंटली जो, अ, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स है उनके द्वारा जो फ्रीडम ऑफ प्रेस इंडेक्स है वो रिलीज़ किया गया है, जिसमें हमारा जो रैंक है ये दो पायदान से फिसला है। तो इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे, पूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर लेने की कोशिश करेंगे। ये अगेन क्रूड ऑयल शॉक के बारे में बात कर रहा है। अब देखिए यहाँ पर जब हम ऑयल प्राइसेस के बारे में बात करते हैं कि ये ज़ीरो से नीचे चले गए हैं, तो बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर जो आ, मैंने वीडियो बनाया हुआ था इसमें मैंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई है। डिमांड और सप्लाई से लेकर जितनी भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो सब चीज़ों के बारे में मैंने यहाँ पर बात की हुई है। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए। सबसे पहले ये वीडियो मैं आपके सामने लेकर आया था जब यहाँ पर ऑयल प्राइसेस जो है ज़ीरो से भी नीचे गिरे थे और सारे कॉन्सेप्ट्स को मैंने एकदम डिटेल में यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर जब बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं कि हम यहाँ पर हमारा जो स्ट्रेटेजिक रिजर्व है वो क्यों नहीं फिलअप कर लेते हैं, तो यहाँ पर हम बात करते हैं इंडिया के स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व के बारे में। अब ये जो स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व है किसके द्वारा मेंटेन किया जाता है, तो एग्जाम पर्सपेक्टिव से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। ये मेंटेन किया जाता है Indian strategic petroleum reserve limited के द्वारा, मतलब जिसे हम I S P R L कहते हैं। ये इंडियन कंपनी है।
जो कि रिस्पॉन्सिबल है कंट्री के स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व को मेंटेन करने के लिए। अब ये किसके द्वारा मेंटेन की जाती है, ये जो कंपनी है ये किसके द्वारा ओन्ड की गई है, तो ये होली ओन्ड सब्सिडरी है ऑयल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बोर्ड की। मतलब ऑयल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बोर्ड की ये कंप्लीटली होली ओन्ड सब्सिडरी है। और ये किसके अंडर में फंक्शन करती है, तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में फंक्शन करती है of ministry of petroleum and natural gas. मतलब सब कुछ यहाँ पर गवर्नमेंट जो है वही यहाँ पर पूरा जो ऑथराइजेशन है उनका होता है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो गवर्नमेंट का ही देखने को मिलता है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे इंडिया की रिफाइनरी जो है वो 65 डेज ऑफ क्रूड स्टोरेज जो है वो मेंटेन करती है। इसीलिए ओवरऑल अगर रिजर्व देखा जाए ऑयल स्टोरेज का तो वो 87 डेज का हमें देखने को मिलता है। बट ऑब्वियस है ना, इंडिया का जो स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व है वो भी पर्टिकुलर ऑयल रिजर्व ही रख पाएगा। अब यहाँ पर बेसिकली क्यों किया जाता है स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व कि अगर हम कहीं वॉर पर चले जाते हैं या फिर इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन जो है ऑयल प्राइसेस के वो हमें देखने को मिलते हैं, तो इंडिया में उसका परिणाम जो है एकदम नहीं होना चाहिए। अगर हमारे पास कोई भी मतलब रिजर्व नहीं है तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, प्राइसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए तो फिर हमें यहाँ पर एक ही दिन में प्राइसेस बढ़ा देने पड़ेंगे। तो ऐसा ना हो, हमारे यहाँ पर भी जो प्राइसेस है वो यहाँ पर कांस्टेंट रहे, जिससे कि इतना ज़्यादा फ्लक्चुएशन ना आए, प्रॉब्लम्स ना हो, इसीलिए यहाँ पर स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व जो है वो मेंटेन किया जाता है। ओवरऑल अगर देखा जाए 87 डेज़ का हमारे यहाँ पर मेंटेन किया जाता है, मतलब कि अगर ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ ने ऑयल एक्सपोर्ट करना बंद ही कर दी, फिर भी हम यहाँ पर 87 डेज़ तक हम यहाँ पर बिना कोई इंटरप्शन के यहाँ पर अच्छी तरीके से जो ऑयल रिजर्व है वो देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर अपन स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम ऑयल रिजर्व अगर इंडिया में देखते हैं तो वो हमें पुदूर में, मैंगलोर में और विशाखापट्टनम में जो है वो देखने को मिलता है। यहाँ पर जो है यहाँ पर कैपेसिटी बनाने की कोशिश की जा रही है। तो ये तीन जगहों पर, मतलब विशाखापट्टनम, मैंगलोर और पुदूर, यहाँ पर तीन जगहों पर हमें देखने को मिलता है। तीन लोकेशंस है जहाँ पर हमें स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व देखने को मिलता है। और यहाँ पर फेज टू में यहाँ पर जो, अ, चंडीकोल है उड़ीसा में और पदूर है कर्नाटका में, तो यहाँ पर ये दो जगहों पर, मतलब यहाँ पर और उसी के साथ साथ यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। तो इस तरीके से स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम ऑयल रिजर्व जो है ये तीन लोकेशन आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है और इसकी भी कुछ लिमिटेशंस होती है, इसलिए हम यहाँ पर भर भर के जो है वो नहीं रख सकते हैं। नेक्स्ट इस पर अगर हम जाते हैं तो जो फिक्सेस होते हैं उसके थ्रू क्या यहाँ पर कोरोना वायरस स्प्रेड हो सकता है, इन्फेक्ट हो सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर कोरोना वायरस जो है उसके केसेस पूरी दुनिया में देखा जाए तो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, बीस हज़ार मतलब सॉरी इंडिया में जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, बीस हज़ार के ऊपर इंडिया में पहुँच गए हैं। अब यहाँ पर आर्टिकल बात कर रहा है जो फैक्सेस है वो क्या लोगों को इन्फेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो कोरोना केसेस बीस हज़ार के ऊपर चले गए हैं, डेथ जो है सिक्स फोर्टी फाइव के ऊपर चली गई है, और उसी के साथ साथ अगर आप महाराष्ट्र में देखोगे तो सबसे ज़्यादा केसेस हमें देखने को मिल रहे हैं। मुंबई, पुणे बहुत ज़्यादा केसेस जो है बढ़ रहे हैं। दिन के यहाँ पर 500-500 केसेस सिर्फ एक सिटी से हमें देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर केसेस बढ़ ही रहे हैं, केसेस जो है वो कम तो हो नहीं रहे हैं। अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा केसेस आप देखिए, मतलब बहुत ही ज़्यादा केसेस हो गए हैं। यूएसए अगर आप देखोगे तो 1 मिलियन की तरफ वो बढ़ रहा है, 1 मिलियन केसेस की तरफ वो बढ़ रहा है। बाकी यूरोपियन कंट्रीज जो है बहुत पीछे छोड़ दिया है यूएसए ने। तो इस तरीके से जब हम देखते हैं तो केसेस जब इतने इंक्रीज हो रहे हैं तो ऐसे सिनारियो में अलग-अलग सिम्टम, अलग-अलग वेज से क्या ये वायरस स्प्रेड हो सकता है, ये भी सवाल जो है लोगों के मन में आ रहा है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो हम फिक्सेस की बात कर रहे हैं तो क्या उससे स्प्रेड हो सकता है? तो थियरी के हिसाब से देखा जाए तो पॉसिबल है, लेकिन ये बहुत ही अनलाइकली है। मतलब यहाँ पर प्राइमरी रूट जो है वो ड्रॉपलेट्स का ही हमें देखने को मिलता है। मतलब अगर आप छींकते हो, स्नीज करते हो, कफ करते हो, तो उस टाइम पर ये जो ड्रॉपलेट्स निकलते हैं तो ये ड्रॉपलेट्स के थ्रू जो वायरस है ये स्प्रेड हो सकता है। इसीलिए बाकी अगर आप देखोगे तो काफ़ी अनलाइकली है। अब सवाल ये भी आता है कि 80% ऑफ द केसेस जो है उसमें कोई सिम्टम्स देखने को नहीं मिलते हैं, तो फिर वो लोग कैसे स्प्रेड करते होंगे? क्योंकि जब आप छींक ही नहीं रहे हो, जब आप यहाँ पर जो ड्रॉपलेट्स है वो निकल ही नहीं रहे हैं, तो फिर कैसे स्प्रेड होता है? अब देखिए कैसे ना कैसे हमारे हाथों पर, हमारे शरीर पर जो ड्रॉपलेट्स है वो निकल ही जाते हैं। और ये अगर हम किसी और को टच करते हैं, किसी और चीज़ को टच करते हैं, अगर वो अनइन्फेक्टेड पर्सन उस इंसान को टच करता है तो फिर जो वायरस है वो उस इंसान में भी स्प्रेड हो सकता है। और इसीलिए जो भी अनइन्फेक्टेड इंसान है वो रिस्क पर होता है, वो वल्नरेबल होता है कि उसे भी वायरस हो जाए, क्योंकि जो, अ, 80% केसेस है उसमें देखने को मिला है कि कोई सिम्टम्स ही नहीं है, मतलब उन्हें भी पता नहीं चल रहा है कि उन्हें वायरस हुआ है। और ख़ासकर ये जो वायरस है जिन्हें क्रॉनिक कोई डिसीजेस है उनके लिए काफ़ी हानिकारक देखने को मिलता है। अब नेक्स्ट जब हम यहाँ पर बात करते हैं तो केरला गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं। यहाँ पर जो केस उन पर चल रहा है यूएस टेक कंपनी को लेकर, अब पूरा मसला क्या है? अब देखिए केरला गवर्नमेंट जो है वो एक टेक्नोलॉजी की यहाँ पर इस्तेमाल कर रही है। अब हमने जब भी मॉडल देखे हैं, कासरगोड जो हमने कल मॉडल देखा था, तो जो भी हम केरला के मॉडल देख रहे हैं कि वो कोरोना वायरस से लड़ने के लिए कौन से मॉडल का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसमें हमें देखने को मिल रहा है टेक्नोलॉजी का, टेक्नोलॉजी का वो भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके वो पूरा, अ, जो ट्रैकिंग है वो रख रहे हैं, ट्रेसिंग कर रहे हैं। उसी के साथ साथ जो भी क्वारंटीन पर रखे गए हैं वो भी प्रॉपर तरीके से रह रहे हैं या नहीं वो भी देखा जा रहा है। तो केरला गवर्नमेंट बेसिकली क्या कर रही है, टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल कर रही है, जिससे कि सिम्टम्स को कलेक्ट किया जा सके, हेल्थ कंडीशन को यहाँ पर कलेक्ट किया जा सके, जो भी लोग क्वारंटीन पर रखे गए हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर डाटा जो है कलेक्ट किया जा रहा है वर्कर्स के द्वारा ग्रास रूट लेवल पर। और यहाँ पर ये जो डाटा है, ये टाटा नहीं, ये जो डाटा है ये एम कर रहा है कि यहाँ पर डॉक्टर्स को हेल्प कर सके और मेडिकल ऑफिशियल्स जो है उन्हें भी यहाँ पर हेल्प किया जा सके। अब यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल केरला गवर्नमेंट कर रही है वो है स्प्रिंकलर का।
तो यहाँ पर ये जो टेक्नोलॉजी फर्म है जो कि बाहर की कंपनी है, इंडिया की कंपनी नहीं है, इसका यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है पूरा डाटा यहाँ पर स्टोर करने के लिए। तो बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर जो राइट टू प्रिवेसी है वो यहाँ पर पिक्चर में आ जाती है कि इतने सारे लोगों का हेल्थ डाटा आप स्टोर कर रहे हो, वो भी किसी फॉरेन कंपनी के ऊपर, तो फिर यहाँ पर जो प्रिवेसी है बिना इनके कंसेंट के, तो फिर प्रॉब्लम जो है वो तो आ ही जाएगा। मतलब बेसिकली कंट्रोवर्सी क्या चल रही है कि डाटा जो है 1.75 लाख लोगों का ये कलेक्ट किया जा रहा है बिना उनके कंसेंट के, और वो भी यहाँ पर जो फॉरेन फर्म है, फॉरेन फर्म है उनका यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है। जबकि इंडिया में भी ऐसे फर्म्स देखने को मिलते हैं जैसे कि centre for development of imaging technology, उसी के साथ साथ the Kerala state IT mission, तो बहुत सारे ऐसे फर्म्स जो है वो देखने को मिल रहे हैं। तो फिर यहाँ पर क्यों हम फॉरेन फर्म का इस्तेमाल कर रहे हैं और हमारा जो इतना ज़्यादा डाटा यहाँ पर लिया जाएगा उसे हम रिस्क पर डाल रहे हैं, क्योंकि इनका कंसेंट भी नहीं लिया जा रहा है। और अगर रिस्क पर जाएगा तो फिर राइट टू प्रिवेसी इसका क्या गठन नहीं होगा, इसका क्या यहाँ पर जो वायलेशन है वो नहीं होगा। अब स्टेट गवर्नमेंट जो है उन्होंने अपने तरफ से यहाँ पर ये जो दिया हुआ है, मतलब अपना जो एक ये है बचाव है वो किया है कि कंपनी जो है ये यहाँ पर फ्री यूनिफॉर्म जो है सॉफ्टवेयर का वो ले रही है, software as a service S A S जिसे हम कहते हैं, और वो भी ओन्ड है बाय केरलाइट की तरफ से। तो यहाँ पर कोई भी रिस्क नहीं है ऐसा स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से बोला जा रहा है। और यहाँ पर डाटा जो है कलेक्ट किया जा रहा है मैसिव स्केल पर। मैसिव स्केल पर डाटा कलेक्ट करने की ज़रूरत थी क्योंकि बट ऑब्वियस है कि इतने लोग जो है, इतनी तादाद यहाँ पर बढ़ रही थी, तो मैसिव स्केल पर यहाँ पर जो डाटा है वो कलेक्ट करने की ज़रूरत थी। और उसी के साथ साथ यहाँ पर एप्लीकेशन भी हमें ऐसी ज़रूरत थी जो कि प्रॉपरली उसे एनालाइज करे, जल्द से जल्द एनालाइज करे, फास्ट तरीके से एनालाइज करे और हमें हेल्प करे। तो इसीलिए हमने यहाँ पर ये जो सॉफ्टवेयर फर्म है इसका इस्तेमाल किया। और उसी के साथ साथ यहाँ पर हमने डॉक्यूमेंटेशन भी पूरे तरीके से यहाँ पर किए हैं, उन्होंने डॉक्यूमेंटेशन जो है वो भी दिखाए हैं गवर्नमेंट ने, जैसे कि जो परचेस ऑर्डर है, उसी के साथ सर्विस अग्रीमेंट है, प्राइवेसी पॉलिसी कंपनी की और नॉन डिस्क्लोजर अग्रीमेंट, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर बताई गई है, जिससे कि उन्होंने बोला है कि हम किसी भी तरीके से रिस्क पर नहीं है और यहाँ पर जो डाटा है वो लीक होने की बिल्कुल भी संभावना नहीं है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो स्टेट गवर्नमेंट है उनकी तरफ से जो अपनी बात है वो रखी गई है। तो ये पूरा मसला हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, पूरी कंट्रोवर्सी यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। अब ये भी बोला गया कोर्ट की तरफ से भी कि यहाँ पर आपने पहले क्यों ये जो डील आप साइन कर रहे थे इसके पहले आपने क्यों यहाँ पर पूरी चीज़ें हैं वो सामने नहीं रखी। लेकिन खैर यहाँ पर अब ये सारी चीज़ों पर चर्चा करने से पहले हमें यहाँ पर ये देखना चाहिए कोरोना वायरस से किस तरीके से लड़ा जा सके। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो एक आर्टिकल बात कर रहा है कि हमें जो तीन लेवल है उस पर यहाँ पर काम करना चाहिए। कोरोना वायरस जो है कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन बहुत तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है और उसी के साथ साथ जो वर्ल्ड है पूरा यहाँ पर अलग हमें देखने को मिलने वाला है। मतलब जिस तरीके से अभी वर्ल्ड चल रहा है कंप्लीटली अलग रहेगा। हो सकता है कि यहाँ पर वर्क फ्रॉम होम जो है ये कंपनीज क्राइटेरिया रखना शुरू कर दे। ये सारी चीज़ें हमने पहले देखी हुई है कि कौन-कौन से चेंजेस आ सकते हैं। अब यहाँ पर हमें तीन लेवल जो है उस पर काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हेल्थ है, इकोनॉमी है और जियोग्राफिक पर्सपेक्टिव पर है। अब जब हम हेल्थ की बात करते हैं तो इसमें बहुत ज़रूरी है कि हमें यहाँ पर बड़े हॉस्पिटल्स, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर और सफिशिएंट रिसोर्सेज जो है वो यहाँ पर बिल्डअप करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि हमने देखा हुआ है कि जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है वो हमारे यहाँ पर इतनी अच्छी देखने को नहीं मिल रही है, जो रिसोर्सेस है वो यहाँ पर इतने सफिशिएंट नहीं है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो यहाँ पर इतना अच्छा हमारे यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। ऐसे सिनारियो में यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमें जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है उसे इम्प्रूव करना पड़ेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर को जब तक हम इम्प्रूव नहीं करते हैं तब तक जो लोग हैं वो अमीर लोग बाहर जाकर अपना इलाज करते रहेंगे, जो गरीब लोग हैं वो यहीं पर इलाज करते करते मर जाएंगे। और सफिशिएंट रिसोर्सेज जो है वो भी यहाँ पर रखना बहुत ज़रूरी है। वेंटिलेटर्स आप बोलिए, जो भी चीज़ें हैं वो सफिशिएंट चीज़ें यहाँ पर रखना बहुत ज़रूरी है, जिसके तहत हम यहाँ पर और अच्छा जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ जब हम यहाँ पर, अ, पैसों की बात करते हैं, मतलब इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव की जब हम यहाँ पर बात करते हैं तो उसमें हमें देखने को मिलता है कि यहाँ पर पैसे जो है वो प्रिंट करना हमने शुरू करना चाहिए, क्योंकि देखिए बहुत प्रॉब्लम जो है हम फेस कर रहे हैं। और उसी के साथ साथ यहाँ पर गवर्नमेंट जो है उनके पास भी इतने पैसे नहीं बच पा रहे हैं कि अब वो ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करे, क्योंकि अब गवर्नमेंट को यहाँ पर क्या क्या करना पड़ेगा, बट ऑब्वियस है कि एडिशनल डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर देना पड़ेगा लोगों को, फूड ग्रेन जो है वो रिलीज करना पड़ेगा, एमएसएमई को प्रोटेक्ट करने के लिए डायरेक्टली उन्हें जो पैसे हैं वो प्रोवाइड करने पड़ेंगे। अब गवर्नमेंट के पास यहाँ पर डायरेक्ट टैक्सेस जो है वो नहीं आ पा रहे हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है वो नहीं आ पा रहे हैं, सरकार जो है कितना यहाँ पर लोन उठाएगी, कितना यहाँ पर ये सब कुछ करेगी, तो इससे बेटर है कि यहाँ पर पैसा जो है वो हमें प्रिंट कर लेना चाहिए। अब आप लोगों के मन में ये भी आ रहा होगा कि सरकार फिर पैसा प्रिंट क्यों नहीं कर रही है, ऐसा क्यों नहीं करती है कि हर किसी के जो खाते में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए जमा कर दो प्रिंट करके। अब देखिए फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर तीन लोग हैं, ठीक है, तीन लोग हैं। अब तीन लोगों में से एक के पास एक करोड़ रुपए हैं, इनके पास एक एक लाख रुपए हैं, ठीक है, एक एक लाख रुपए हैं। अब फॉर एग्जाम्पल एक कार है, ये कार है एक करोड़ की, तो कितने लोग खरीद सकते हैं एट प्रेजेंट एक करोड़ की कार? बट ऑब्वियसली एक ही इंसान जो है वो एक करोड़ की कार खरीद सकता है, बाकी के लोग खरीद सकते हैं क्या? नहीं खरीद सकते हैं। लेकिन सरकार ने क्या किया, सरकार ने यहाँ पर सभी के खाते में एक एक करोड़ रुपए डाल दिए। मतलब इसके खाते में भी एक करोड़ है, इसके खाते में भी एक करोड़ है, इसके खाते में कितने हो गए, दो करोड़ हो गए, क्योंकि बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर एक करोड़ पैसे पहले से थे। अब ऐसे सिनारियो में आप सोचिए कि ये जो कार है, ये कार अब तीनों लोग खरीद सकते हैं, तीनों लोग खरीदने की कोशिश करेंगे, कार की डिमांड बढ़ जाएगी। और हमने लास्ट लेक्चर में ही देखा है डिमांड अगर इंक्रीज होती है तो बट ऑब्वियस है कि उसकी वैल्यू, उसकी प्राइस जो है वो भी इंक्रीज हो जाती है। अब ये इंसान ने क्या किया, इस कार की प्राइस दो करोड़ कर दी, क्योंकि यहाँ पर जो, अ, मतलब डिमांड है उतनी बढ़ रही थी, तो यहाँ पर इन्फ्लेशन आ गया, इन्फ्लेशन आने की वजह से दो करोड़ कर दी। अब कितने लोग खरीद सकते हैं, अब भी वही इंसान खरीद सकता है जो पहले खरीद पा रहा था। तो इसीलिए क्या होगा, ये अगर हर किसी के अकाउंट में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए डाल दिए जाए तो वो एक बेस बन जाएगा। मतलब आज जिनके अकाउंट में जीरो है उसी तरीके का एक बेस पंद्रह लाख बन जाएगा, लेकिन पंद्रह लाख में कुछ आएगा नहीं क्योंकि इन्फ्लेशन अपने आप इंक्रीज हो जाएगा।
इसीलिए जो पैसा है वो प्रिंट नहीं करती है ज़्यादा सरकार, क्योंकि उससे इन्फ्लेशन इंक्रीज हो जाता है। मतलब अगर आप ब्रेड के पैकेट अगर 15 लाख रुपए कर दिए ना, तो हो सकता है ब्रेड के पैकेट की कीमत पंद्रह पंद्रह लाख रुपए हो जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है यहाँ पर हमें ये चीज़ देखना कि प्रिंट जो है ज़्यादा नहीं कर सकते सरकार, क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन एट प्रेजेंट इन्फ्लेशन जो है वो भी लो चल रहा है, तो सरकार ने यहाँ पर पैसा जो है प्रिंट करना चाहिए, ऐसा यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जिससे कि बाकी जो ज़रूरत है वो यहाँ पर पूरी हो जाए। उसी के साथ साथ सरकार ने यहाँ पर जो क्राइसिस आए हैं उसका भी यहाँ पर एडवांटेज लेना चाहिए और मच नीडेड पेंडिंग रिफॉर्म जो है एग्रीकल्चर में, बैंक्स में, पावर सेक्टर में, वो यहाँ पर सरकार ने करने चाहिए। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो रुपी वीक हो रहा है उसका भी फ़ायदा यहाँ पर होगा, क्योंकि हमारे जो एक्सपोर्ट है वो बूस्ट हो जाएंगे। अब एक्सपोर्ट क्यों बूस्ट होंगे? बट ऑब्वियस है कि आप सोचिए कि फॉर एग्जांपल एक आ, मैं समझ लीजिए एक पेन है, ठीक है, एक पेन है। अब ये पेन की कीमत जो है दस रुपये है इंडिया में, दस रुपये है, और एक डॉलर, एक dollar is equals to ten rupee है, ठीक है, ये आप समझ लीजिए एक dollar is equals to ten rupee है। मतलब ये दस रुपये का पेन अगर बाहर यूएसए में कोई खरीदता है उसे कितने पे करना पड़ेगा? एक डॉलर पे करना पड़ेगा, सही है, एक डॉलर पे करना पड़ेगा। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक डॉलर की कीमत जो है वो हो गई है बीस रुपये, वो कितनी हो गई है? बीस रुपये हो गई है, मतलब डबल हो गई है। अब ऐसे सिनारियो में पेन की कीमत तो दस ही रुपये रहेगी। जब ये फॉरेन कंट्री में जाएगा, जब ये फॉरेन कंट्री में जाएगा तो आइदर यहाँ पर क्या हो सकता है कि अब यहाँ पर जो इंसान है वहाँ पर खरीद रहा है उसे ज़ीरो पॉइंट फाइव डॉलर में ही खरीदना पड़ेगा, मतलब यहाँ पर डिमांड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी इंडियन गुड्स की। दूसरी चीज़ यहाँ पर क्या हो सकती है कि ये जो इंसान है, ये इंसान को एक डॉलर मिल रहा था तो ये पेन की कीमत वो एक ही डॉलर रखेगा, ठीक है, मतलब यहाँ का इंसान एक ही डॉलर पे करेगा, लेकिन इसे कितने रुपए मिल रहे हैं? इसे मिल रहे हैं बीस रुपए। जो पहले दस रुपए मिल रहे थे अब इसे बीस रुपए मिल रहे हैं। मतलब जो एक्सपोर्ट करता है, अगर करेंसी की वैल्यू डिप्रिशिएट होती है तो उसे फ़ायदा होता है, और जो इंसान इंपोर्ट करता है उसे यहाँ पर नुकसान होता है। तो हमें यहाँ पर एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ाने की ज़रूरत है, और बट ऑब्वियस एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ जाएगा क्योंकि यहाँ पर रुपी जो है वो वीक हो रहा है। उसी के साथ साथ ऑयल प्राइसेस भी कोलैप्स हो गए हैं, जिससे हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो भी मेंटेन करने में हेल्प मिलेगी। तो ये तीन बैकग्राउंड पर हम अगर काम करते हैं, मतलब जियोग्राफी पर्सपेक्टिव पर, इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव पर, हेल्थ पर्सपेक्टिव पर, तो फिर यहाँ पर हम बहुत अच्छी चीज़ें जो है वो अचीव कर सकते हैं। तो इस पर हमें काम करना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट यहाँ पर जो फ्रीडम प्रेस है उसके बारे में बात की जा रही है। अब देखिए reporters without borders, reporters without borders, borders without reporters तो नहीं है ना, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ही है ना। तो यहाँ पर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा ये जो इंडेक्स है रिलीज किया जाता है, world freedom press index, world press freedom index. और क्राइटेरिया कौन कौन से इसके क्राइटेरिया है? सबसे पहला तो प्लूरलिज्म, मतलब यहाँ पर जो ओपिनियन है लोगों के, जो मीडिया में उनके यहाँ पर ओपिनियन लिए जाते हैं, तो जो प्लूरलिज्म है वो पहला क्राइटेरिया होता है। दूसरा है मीडिया की इंडिपेंडेंसी, मतलब क्या है, मतलब यहाँ पर जो डिग्री है इंडिपेंडेंस की वो यहाँ पर देखी जाती है कि political, government, business, religious power कितना इन्फ्लुएंस करती है मीडिया को, वो यहाँ पर देखा जाता है। तीसरा यहाँ पर एनवायरनमेंट और सेल्फ सेंसरशिप देखी जाती है कि मीडिया जो है उन्हें कितना खुद को ही सेंसर करना पड़ता है, कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर वो एनालाइज कर सकते हैं, कौन सी नहीं कर सकते हैं। फिर उसके बाद लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क हमें देखने को मिलता है कि लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क जो है गवर्नमेंट की पॉलिसीज किस तरीके की है, उनकी इन्फॉर्मेशन किस तरीके से बाहर आ रही है, उनकी कौन सी इन्फॉर्मेशन आ रही है, उस पर गवर्नमेंट का कितना कंट्रोल है। ट्रांसपेरेंसी यहाँ पर देखी जाती है कि कितनी ट्रांसपेरेंसी के साथ आ रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर देखा जाता है और अब्यूज़ देखा जाता है, मतलब कितने लोग यहाँ पर अब्यूज़ कर रहे हैं मीडिया वाले, ये सब कुछ वो सब कुछ देखा जाता है। तो ये क्राइटेरियाज यहाँ पर देखा जाता है, क्राइटेरियाज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपको पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे ये सबके इससे पूरा स्कोर जो है बनाया जाता है। अब यहाँ पर अगर जीरो टू फिफ्टीन हो मतलब यहाँ पर काफ़ी अच्छी सिचुएशन है, वाइट में जो देखने को मिलते हैं। बाद में येलो में जो देखने को मिलते हैं सेटिस्फैक्ट्री सिचुएशन है, येलो में जो देखने को मिल रहे हैं, क्लियर है। उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फिर, अ, जो 25 टू 35 पॉइंट आता है उसमें प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, मतलब जो ऑरेंज में देखने को मिल रहे हैं, ऑरेंज में जो हमें देखने को मिल रहे हैं उनमें थोड़ी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। फिर रेड इसमें जो देखने को मिल रहा है डिफिकल्ट सिचुएशन है भाई साहब, ये देखिए रेड इसमें जो देखने को मिल रहे हैं डिफिकल्ट सिचुएशन है, इंडिया भी आ रहा है। और फिर जो ब्लैक इसमें है भैया बहुत ही सीरियस सिचुएशन है, उसमें बिल्कुल भी ये देखने को नहीं मिल रहा है। साउथ कोरिया आप बोलिए, चाइना आप बोलिए, इसमें। तो अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं पूरे इसकी, आ, मतलब रैंकिंग की, तो फर्स्ट इस पे हमें नॉर्वे जो है देखने को मिलता है। देखिए व्हाइट इसमें देखने को मिलते हैं और ये हमेशा से ही टॉप पर देखने को मिलता है। नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क, स्वीडन, ये तो हमेशा टॉप पर ही देखने को मिलते हैं, क्लियर है। अब यहाँ पर अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया का रैंक जो है हमें 142 देखने को मिलता है। पिछले बार के मुकाबले दो रैंक फिसला है क्योंकि 140 रैंक था, अब यहाँ पर 142 रैंक जो है वो देखने को मिल रहा है आउट ऑफ 180 कंट्रीज। और इंडिया का जो स्कोर है 45.33 है। और उसी के साथ साथ अगर आप देखोगे पाकिस्तान का 145 है, चाइना का भी बहुत नीचे है। लास्ट रैंक अगर आप देखोगे तो वो हमें नॉर्थ कोरिया जो है उसका देखने को मिलता है। तो इस तरीके से हमें रैंकिंग जो है वो देखने को मिलती है। और इंडिया का रैंक फिसला क्यों है? इंडिया का रैंक इसलिए फिसला है क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर ये होलसम उसका रीज़न दिया गया है कि जम्मू एंड कश्मीर में जिस तरीके की चीज़ें चल रही है तो वहाँ पर प्रेस को जो है फ्रीडम नहीं दिया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से इंडिया का रैंक जो है दो पायदान फिसला है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इकोनॉमी की न्यूज़ है कि लार्जेस्ट एफडीआई इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा है। फेसबुक ने 9.99% स्टेक जो है रिलायंस जियो के लिए है एट रुपीज़ forty three thousand five hundred and seventy four crore. मतलब आप सोचिए कि इतना ज़्यादा ले लिया गया है। अगर आप कन्वर्जन करते हो तो 65.95 बिलियन डॉलर्स का हमें देखने को मिलता है अगर 70 रुपीज़ से हम यहाँ पर कन्वर्जन करते हैं तो। मतलब सोचिए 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 कि क्या यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अरे बाप रे। तो फेसबुक जो है इतना ज़्यादा यहाँ पर ले लिया है इसने। और देखिए बहुत सारे लोग जो है यही कर रहे हैं, इसलिए जो गवर्नमेंट है उन्होंने एफ डी I norms भी अपने चेंज किए थे जिससे कि चाइना जो है वो इसका फ़ायदा ना उठा सके, जो यहाँ पर सेंसेक्स इतना डाउन चल रहा है। तो सेंसेक्स डाउन में यहाँ पर प्राइजेस सबकी बहुत कम चल रही है, जो स्टेक्स है उसकी प्राइजेस बहुत कम चल रही है। तो बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं, परचेस कर ले रहे हैं।
जिससे कि क्या होगा, उनकी ओनरशिप भी बढ़ जाएगी और आगे जाकर कंटिन्यूस सिचुएशन तो ऐसी रहेगी नहीं, क्योंकि हमने देखा हुआ है कि हमेशा जब भी रिसेशन आता है तो इकोनॉमी जो है वो बूम पर जाती ही है। तो अब बट ऑब्वियस है रिसेशन आ गया है, इसमें बहुत सारे लोग खरीद के रख रहे हैं, फिर उसके बाद जब बूम आएगा तब यहाँ पर बहुत प्राइजेस जो है, वैल्यूएशन जो है बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर Facebook की देखने को मिल रही है। नेक्स्ट यहाँ पर इकोनॉमी सेक्शन अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है ऑयल जो है वो यहाँ पर काफ़ी नेगेटिव में चला गया है, लेकिन इंडिया को यहाँ पर इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा, मतलब इंडियंस जो है उन्हें नहीं मिलेगा, मतलब पेट्रोल डीजल के दाम कम नहीं होंगे, क्योंकि सरकार क्या करती है बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर जो, जो एक्साइज ड्यूटी है वो बढ़ा देती है, जो टैक्सेस है वो बढ़ा देती है। सरकार को डायरेक्ट टैक्सेस से पैसा नहीं आ रहा है, इनडायरेक्ट टैक्सेस से पैसा नहीं आ रहा है, तो बट ऑब्वियस एक्साइज ड्यूटी से बढ़ाने की कोशिश करेगी जिससे कि उनकी तिजोरी में पैसा आए और फिर वो ज़्यादा ज़्यादा खर्च कर पाए। इसीलिए हमें यहाँ पर एक महीने से प्राइजेस इतने कम हो रहे हैं, फिर भी एक महीने से हमें पेट्रोल डीजल के दाम में ज़्यादा फर्क देखने को नहीं मिला है एज कंपेयर टू जो प्राइजेस क्रूड ऑयल के कम हो रहे हैं। दूसरा यहाँ पर लॉकडाउन जो है उसके इंपैक्ट की वजह से बैंक जो है वो अभी तक जो डेबिट कार्ड है, जो रिन्यू डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, वो भेज नहीं पा रहे हैं। अब ये मेरे साथ भी हुआ है पर्सनली, मेरा भी जो कार्ड है वो अटका हुआ है, कार्ड अभी तक मुझे मिला हुआ नहीं है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे पॉलिसी मेजर जो है यहाँ पर टेम्प्रेरी रिलीफ स्टेट फाइनेंस की तरफ से दिया जा रहा है, टेम्प्रेरी रिलीफ है, मतलब ऐसा नहीं कि परमानेंट आपको दिया जा रहा है। सेंसेक्स जो है यहाँ पर काफ़ी बुरी तरीके से गिर रहा है क्रूड ऑयल प्राइसेस जो है वो गिरने की वजह से। और उसी के साथ साथ अगर हम फ्रंट पेज देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इकोनॉमी जो है वो कॉन्ट्रैक्शन की तरफ जा रही है, फिस्कल स्पेस भी बहुत कम बचा हुआ है स्टिमुलस के लिए। स्टिमुलस सरकार जो है ज़्यादा से ज़्यादा पैसे अगर खर्च करती है उसे हम स्टिमुलस कहते हैं। स्टिमुलस के लिए ज़्यादा पैसे नहीं बचे हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर जैसा हमने देखा है कि इसीलिए प्रिंटिंग जो है वो करना ज़रूरी है, ऐसा हमने आर्टिकल में देखा था, है ना। उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आ, मतलब जो इंडस्ट्रीज़ है वो यहाँ पर पेनाल्टी के थ्रेट फेस कर रही है कि सरकार ने भी यहाँ पर बोला था कि आप शुरू तो कर दो, शुरू हो रहे हैं, लेकिन जो पेनाल्टी है वो बहुत बुरी तरीके की है। मतलब फॉर एग्जांपल ऐसा भी होता है कि अगर कोई किसी भी वर्कर को कोरोना वायरस होता है तो आपकी जिम्मेदारी होगी, ऐसा वैसा। तो इसलिए क्या हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो इंडस्ट्रीज खोल भी नहीं रहे हैं, काम भी नहीं कर रहे हैं, ये सब चीज़ें भी हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर अब हम जो हमारा मैप बेस्ड एक्सरसाइज थी वो हम जानने की कोशिश करते हैं। तो ये हमारी खूबसूरत धरती, हम जूम करते हैं तो हमें भारत जो है वो देखने को मिलता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं तो हमें थोड़ा जूम करके यहाँ पर जाना पड़ेगा और ये वो राज्य है, ये वो स्टेट है जो मैंने आपसे मैप में पूछा था, मतलब कि कर्नाटका। अब यहाँ पर कर्नाटका जो है वो देखने को मिल रहा है आपको। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इसके रिगार्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन है, मतलब अरेबियन कोस्ट को बॉर्डर करता है, कैपिटल इसकी बेंगलुरु है, जो फॉर्मर उसको बेंगलोर कहते थे, हाई टेक हब है, जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होगी वो इन्फॉर्मेशन आपने ज़रूर लिखी होगी। तो यह हमारे वीडियो का एंड। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।